Welcome दोस्तों, सभी का मेरा यूट्यूब चैनल kanoon ki Awaaz में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों, इस मोटर व्हीकल एक्ट में लिए पुलिस के लिए डबल जुर्माना का क्या है, आप इस वीडियो से जान सकते हैं। पुलिस वाले ने अगर तोड़ा ट्रैफिक रूल तो लगेगा दोगुना जुर्माना। जानिए क्या है नियम इस एक्ट में। New traffic rule motor vehicle act के नए संशोधन नियम देश भर में लागू हो चुका है। इसके साथ ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन पर काटे जा रहे चालान को लेकर देश भर में चर्चा का बाजार गर्म है। सामान्य तौर पर ट्रैफिक चालान दस गुना तक महंगे हो गए। आप देखते रहे होंगे कि हर आए दिन वहाँ इतने का चालान कटा, वहाँ इतने का चालान, सारी चीज़ आज ये बाजार गर्म हो रहा है ट्रैफिक नियमों को लेकर। दोस्तों, अगर इस नियमों का उल्लंघन अगर पुलिस वाले करते हैं तो उसको क्या, उससे भी ज़्यादा जुर्माना लगेगा, इस वीडियो में आप जान सकते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों, मोटर व्हीकल एक्ट 2019 एक्ट में बीते एक दिसंबर से देश भर में लागू कर दिया गया है। नए नियम के लागू होने के साथ ही देश भर में तरह तरह के मामले सामने आने लगे हैं। आप रोज़ टेलीविज़न में देखते हैं, कहीं पंद्रह हज़ार की कीमत वाला स्कूटर का तेईस हज़ार का चालान कट रहा है, कहीं ऑटो का बत्तीस हज़ार का चालान काटा जा रहा है। इसी क्रम में मोटर व्हीकल संशोधन अधिनियम 2019 के प्रावधान के अनुसार यदि कोई पुलिसकर्मी नियम की धज्जियां उठाता पाया जाता है, उनके के लिए क्या जुर्माना है, आप इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। क्योंकि आज आए दिन अखबार में आता आ रहा है कि पंद्रह हज़ार का स्कूटर है, उसका तेईस हज़ार का चालान कट कट रहा है तो वो कैसे भरेगा। लेकिन दोस्तों पुलिस वालों के लिए अगर इस नियम की धज्जियाँ उठा उड़ाते हैं तो उसके उनके क्या जुर्माना है, आप इस वीडियो में देखिए दोस्तों। इसके अलावा नाबालिग द्वारा वाहन चलाने पर वाहन के मालिक को हो सकती है जेल, और स्पीड में तेज रफ्तार वाहन चलाने वाले पे एक हज़ार से या दो हज़ार तक का फाइन, जो पहले चार सौ रुपये था, और जो वाहन चलाते सीट बेल्ट का प्रयोग नहीं कर रहा है तो उसके हज़ार का फाइन देना होगा, ये पहले सौ रुपये था दोस्तों। इसी के साथ साथ इस ट्रैफिक का उल्लंघन करने पर जुर्माने को प्रावधान जो दस गुना बढ़ा दिए गए। लेकिन दोस्तों इसके साथ साथ आप ये भी जानें कि अगर कोई व्यक्ति इस नियमों का उल्लंघन करता है तो उसे दस गुना का जुर्माना भरना पड़ेगा। इसके साथ साथ बाजारों में यह माहौल गरमा रहा है कि अगर पुलिस वाला ही नियम को तोड़े तो उनके खिलाफ कितना जुर्माना, इस दोस्तों उनके खिलाफ भी कड़े प्रावधान है। आप इस वीडियो में जानेंगे, आगे सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा क्या कानून है क्या नहीं है, सारी चीज़ें आप इस वीडियो में जानेंगे। अगर दोस्तों ऐसा होता है इस संशोधन में अगर पुलिस वाला नियम की धज्जी उठाता है तो उनको संशोधन अधिनियम की धारा दो सौ दस बी में कहा गया है कि अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने वाला अधिकारी प्राप्त किसी भी प्राधिकरण या अधिकारी द्वारा यदि इस अधिनियम के तहत अपराध किया जाता है तो उस अपराध के लिए दो गुना दंड के लिए उत्तरदायी होगा। यानी यदि कोई पुलिसकर्मी ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करता है तो उसे 200% से ज़्यादा जुर्माना भरना होगा। मान लो इसका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति, जो व्यक्ति ही इस कानून का रखवाला है, जो कानून की रखवाली कर रहा है, अगर वो व्यक्ति इस कानून को तोड़ता है तो उसके खिलाफ 200 प्रतिशत ज़्यादा जुर्माना भरना पड़ेगा। ये इस संशोधन अधिनियम की धारा 220 स्पष्ट कहती है। इसलिए दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति या पुलिस वाला ऐसी कानून की धज्जियाँ उठा उड़ाता है तो उनके खिलाफ भी ये नियम में दंड का प्रावधान है। इसलिए दोस्तों, आप ये नहीं माने कि, कि पुलिस वालों के लिए कोई नियम नहीं है। ये सारी चीज़ें इस नियम में स्पष्ट लिखा गया धारा 220 बी के तहत। और इससे अधिक जानकारी जाने के लिए आप मेरा कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हो कि धारा 220 210 क्या है। इसके अनुसार दोस्तों आप देखते रहेंगे कि इन नए ट्रैफिक के अनुसार कोई बिना लाइट ड्राइविंग लाइसेंस अगर पकड़ा जाता है तो पाँच हज़ार का जुर्माना लगेगा। इसके पहले अपराध के लिए महज पाँच सौ रुपये का जुर्माना था किया जाता था। और इसके अगर कोई व्यक्ति शराब पीकर गाड़ी वाहन चलाता है तो उससे दस हज़ार का जुर्माना लिया जाएगा। तो ये दोस्तों पहले दो हज़ार रुपये या हज़ार रुपये था। अब कोई अगर आपातकालीन वाहन जैसे एम्बुलेंस, दमकल गाड़ी इत्यादि का रास्ता नहीं देने पर उसको दस हज़ार का रुपये का फाइन भरना पड़ेगा। ये लेकिन ये दोस्तों पहले नहीं था, पहले जीरो था। इसलिए दोस्तों ये जो कानून है अच्छा भी है और बुरा भी है। लोगों अगर, अगर लोग इसका कानून का फॉलो करते हैं तो ये कानून बहुत अच्छा है, क्योंकि यह हर चीज़ को देख के चलेंगे, हर चीज़ को देख के रहेंगे कि ये चीज़ करने से ये जुर्माना आपको या फाइन भरना पड़ेगा। दोस्तों इसके साथ साथ आप देखते रहिए कि अगर कोई व्यक्ति नाबालिग ही मान लो, वो वाहन चला रहा है तो उस वाहन चला रहा है तो उसको मालिक को जेल होगी। अगर ऐसा करते हैं तो वाहन मालिक नाबालिग बच्चों से वाहन नहीं चलाएगा, और स्पीड में अगर कोई व्यक्ति वाहन चला रहा है तो दो हज़ार जुर्माना होगा। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए जो गवर्नमेंट ने जो कानून लागू किया है वो बहुत अच्छा किया है, क्योंकि इस प्रकार कोई भी व्यक्ति जैसे सील्ड सीट बेल्ट का प्रयोग नहीं कर रहा है तो हज़ार रुपये का फाइन होगा, पहले सौ रुपये था। कि ये सारी चीज़ें वो व्यक्ति जो ड्राइविंग करेगा, जो ट्रैफिक नियमों का जानकारी रखेगा तो उससे इस फाइन से मुक्ति मिलेगी। वो इस फाइन का जुर्माना नहीं भर सकता, क्योंकि वो सारी चीज़ें देख कर चलेगा, हर चीज़ उसके साथ ड्राइविंग लाइसेंस, इंश्योरेंस सारी चीज़ें वो मौजूद रखेगा। इसके साथ साथ दोस्तों अगर नाबालिग वाहन का उल्लंघन करता है, नियम तोड़ता है, तो उसे भी दस पर गुना जुर्माना भरना पड़ेगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें सब हर व्यक्ति के लागू है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे व्यक्ति ये कहते हैं कि पुलिस वालों के लिए ये लागू नहीं है। दोस्तों पुलिस वालों के लिए भी लागू है। अगर पुलिस वाला भी इस नियम का उल्लंघन करता है तो उनके 200 प्रतिशत दुगुना जुर्माना उनके लागू है। ये धारा 210 बी में स्पष्ट मोटर व्हीकल एक्ट में स्पष्ट कहा गया है। इसलिए दोस्तों मैं सभी से अनुरोध करता हूँ, सभी से ये करता हूँ कि कोई भी व्यक्ति अगर गाड़ी ड्राइव करता है तो सारी चीज़ें साथ में रख के चले। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आपके दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट्स बॉक्स में।